Family Guru. साकार करें सपने अपने।
क्या मनचाहा काम नहीं बन पा रहा है? आप कुछ बहुत समय से चाह रहे हैं, वो हो नहीं पा रहा है, तो सूर्य को, सूर्यदेव को तांबे के बर्तन में 22 दिन तक लगातार जल अर्पण करें। 22 लाल मिर्च के बीज पानी में डालकर आपको सुबह सूर्य को अर्घ देना है। अब देखिए, इसमें दो बात ध्यान की। एक, जो आप जल चढ़ाएंगे वो जल नीचे जमीन पे ना गिरे, उसकी छींटें आपके पैरों में ना आए, बल्कि वो किसी गमले में डल जाए। अगर ऐसा हो सकता है तो आपको इसके इंस्टेंट रिजल्ट्स देखने को। अब आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये आपको बताती हूँ। क्या मनचाहा जीवन साथी आपको मिल नहीं रहा है? आप चाहते हैं उसी से शादी हो, तो 5 मीठे पान बनवाकर शिव मंदिर में पहला पान गणेश जी को अर्पित करें, उसके बाद माँ पार्वती को अर्पित करें, फिर उसके बाद पान का भोग लगाएं और तीसरा पान स्वामी कार्तिकेय को अर्पण करें, चौथा पान नंदी जी को अच्छे से भोग लगाएं और जो पांचवा पान होगा वो शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। देखिए आपके काम कैसे बनते हैं। जल्दी से आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। क्या घर में पैसों की बहुत किल्लत है? दूध में घी, शहद और दही मिलाकर शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। दूध, घी और शहद, और देखिए कैसे आपके काम बनते हैं। अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या आपकी मेमोरी या आपके बच्चों की मेमोरी कमजोर है, याद नहीं रहता, तो डॉक्टर से सलाह तो लीजिए ही, साथ साथ आप रोज सुबह एक आंवले को, एक आंवले का मुरब्बा ले लीजिए। अगर मीठा बहुत ज्यादा है तो उसको वॉश कर लीजिए, उसको खाकर ऊपर से दूध पी लीजिए। ये बहुत ही अच्छा और देसी इलाज है मेमोरी पावर को तेज करने का। आपको आज का पांचवा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या दुश्मन आपके खिलाफ साजिश कर रहा है, कोई कॉन्स्पिरेसी कर रहा है? आपको साबुत काली उड़द की दाल के 38 दाने और साबुत चावल के 40 दाने लेने हैं, 38 एंड 40। अब इन दानों को एक गड्ढा खोदकर खाली जगह पर उसमें गाड़ दीजिए। जो भी आपके खिलाफ कोई भी कॉन्स्पिरेसी कर रहा है उसका नाम लेते हुए इस गड्ढे के ऊपर नींबू निचोड़ दीजिए। ऐसा करने से आपके खिलाफ कहीं भी कोई भी कॉन्स्पिरेसी होगी वो कामयाब नहीं हो पाएगी। लेकिन ऐसा कभी भी नहीं सोचे कि एक उपाय से दूसरे का नुकसान होगा, ये भावना ही गलत है। आप सिर्फ खुद को प्रोटेक्ट कीजिए, बस सिर्फ इतना ही हमारा फर्ज है। आपका बचाव जरूर होगा लेकिन दूसरे का नुकसान नहीं होगा। आज आपको दिलचस्प जानकारी देती हूँ। किसी भी इंसान के सिर का आकार उसकी अच्छाई या बुराई बता सकता है। सिर का जो भी आकार होगा उससे बिहेवियर, उससे फीलिंग्स, आर्ग्यूमेंट की पावर और फाइनेंशियल स्टेटस तक छिपा होता है। मैं समझाती हूँ।
सिर का साइज फेस के ऊपरी हिस्से की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के कंपैरिजन से कुछ बहुत ज़्यादा पता चलता है। इंसान कितना मेहनती है, क्या करना चाहता है, ये सब कुछ। देखिए, सिर का जो वजन है वो बुद्धिमान लोगों का सामान्य बुद्धि वाले लोगों के तुलना में ज़्यादा होता है। सिर से जुड़ी कुछ और बातें। अगर सिर विषम हो, यानी कि चारों ओर से एक समान हो, स्क्वायरिश शेप हो, बराबर ना हो, तो गरीबी दर्शाता है। अगर सिर चिपटा हो, यहाँ से दबा हुआ हो, तो इंसान के माता-पिता पर संकट आ सकता है, सावधान रहिएगा। अगर सिर घोड़े की तरह ऊंचा हो, यहाँ से निकला हुआ हो, तो इंसान को घूमने फिरने का बहुत शौक होता है और इसके लिए उसके पास रुपए पैसे की कमी नहीं होती है। अगर सिर नीचे की तरफ से ढलान लिए हुए हो, यानी कि यहाँ से अंदर की तरफ जाता हुआ हो, तो अनर्थ के संकेत हैं। ऐसे लोग दुखी रहते हैं और अक्सर पावर्टी भी में भी होते हैं, गरीब होते हैं। अगर सिर ऊपर से सटा हुआ है और एक जैसी ढलान लिए हुए है, यहाँ से फ्लैट और फिर ढलान लिए हुए हैं, तो फिर ऐसे इंसान धनी होते हैं। साथ ही कभी कैरेक्टर कमजोर नहीं होता। अगर सिर मछली जैसा हो, पॉइंटेड हो, तो ऐसे इंसान के जीवन में खुशी के मौके कम ही आते हैं।
Family Guru. साकार करें सपने अपने।